हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका फिर से एक नई अपडेट पर। तो दोस्तों, जैसा आप देख सकते हो स्क्रीन पर कि आज की जो लेटेस्ट अपडेट आई है और मेन जो है हमारे चेयरमैन hssc के चेयरमैन भूपाल सिंह खदरी का बयान भी उसमें शामिल है। और क्या है पूरी अपडेट वो इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी जो है वो मिलेगी। सबसे पहले आप चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe जरूर करें। मैं आगे भी hssc की सारी लेटेस्ट अपडेट अपने चैनल पर लेके आता रहता हूँ। तो दोस्तों, जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हो, हरियाणा पुलिस का रिजल्ट होगा रिवाइज। ये बात तो मैंने पहले ही कंफर्म कर दी थी, जो सीएम साहब ने भी विधानसभा में कह दिया था कि परसेंटाइल मेथड में उनका जो है कुछ रिजल्ट में गड़बड़ी हो गई, इसलिए रिजल्ट तो रिवाइज होगा, ये तो बात आपको पता चल गई थी। लेकिन आज जो खबर है उस पर चेयरमैन साहब ने भी मोहर लगा दी है, नए स्टूडेंट्स का होगा सिलेक्शन। जी हाँ, कुछ अन्य स्टूडेंट्स और स्टूडेंट्स जो है इसमें ऐड हो सकते हैं, जहाँ की जहाँ तक की अपडेट आई है। तो चलते हैं सीधा अपडेट पर। तो दोस्तों, जैसे आप स्क्रीन पर देख सकते हो, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग करेगा महिला पुलिस सिपाही और क्लर्क पदों के परिणाम में बदलाव। परिणाम में बदलाव मतलब रिजल्ट बदला जाएगा। क्लर्क के भी आपको पता है कि कोर्ट ने तीन प्रश्नों के उत्तर गलत माने हैं, इसलिए क्लर्क का जो क्लर्क की भर्ती हुई थी उसका भी जो है परिणाम बदला जाएगा। इसमें एक एक इम्पोर्टेंट जो है वो पढ़ने वाली लाइन है भाई, पूरा इसमें विस्तार से बताऊंगा मैं। ये दैनिक सवेरा है, जिसको चेयरमैन दैनिक सवेरा अखबार है, जिसे चेयरमैन साहब इंटरव्यू देते हैं बुला के, स्पेशल इंटरव्यू चेयरमैन साहब का दैनिक सवेरा ही लेता है। तो देखते हैं, महिला पुलिस सिपाही के परिणाम में बदलाव परसेंटाइल तरीके में हुए बदलाव के कारण होगा। तो जैसा बता दिया, परसेंटाइल में मेथड में जो गड़बड़ी हुई है उसको रिगार्डिंग लेके जो है बदलाव होगा। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग दो पदों के अंतिम चयन परिणाम के बदलाव करेगा। यह बदलाव हरियाणा पुलिस सिपाही क्लर्क के पदों में होगा। क्लर्क पद में हुई लिखित परीक्षा में एक शिफ्ट में तीन प्रश्नों के उत्तर हाई कोर्ट ने गलत माने हैं। तो दोस्तों, हाई कोर्ट ने मतलब एक जो hssc ने सही माने थे वो हाई कोर्ट ने गलत कर दिए। कितने? थ्री क्वेश्चन। थ्री क्वेश्चन से कितनों का सिलेक्शन होगा ये बात भी आपको पता है, क्योंकि एक एक नंबर से स्टूडेंट्स का सिलेक्शन रह जाता है। तो तीन क्वेश्चन जो है सिलेक्ट और होंगे शिफ्ट में, और कितने स्टूडेंट्स का वहाँ पर सिलेक्शन होगा। और यहाँ पर आगे भी लिखा हुआ है कि, कि इसी तरह महिला सिपाही पद के परिणाम में परसेंटाइल तरीके से हुए बदलाव के कारण बदलाव करना पड़ेगा। इसलिए कुछ महिला सिपाही के चयनित उम्मीदवारों के संशोधित परिणाम के बाद चयन सूची से बाहर होने की संभावना है। जी हाँ, बहुत बड़ी खबर है कि रिजल्ट जो आया था फीमेल कांस्टेबल का, उसमें से कुछ कैंडिडेट बाहर हो सकते हैं। फीमेल कांस्टेबल का जो रिजल्ट था उसमें कुछ कैंडिडेट जो है बाहर हो सकते हैं भाई, जिसका फाइनल सिलेक्शन हो गया था वो भाई बाहर हो सकते हैं, ठीक है, और इसमें ऐड हो सकते हैं। इसी तरह क्लर्क पदों के चयनित कुछ उम्मीदवार बाहर हो सकते हैं। और जो क्लर्क में जो सिलेक्शन हुआ था ना, क्लर्क में सिलेक्शन हुआ था वो भी बाहर हो सकते हैं भाई। देख लो एक क्वेश्चन से कितनी बड़ी गड़बड़ी हो जाती है। इसलिए भाई जो है आप जब तक आपका फाइनल प्रोसेस पूरा ना हो जाए, किसी तरह की कोई अड़चन ना हो अपना सिलेक्शन भाई ये मान के चलो भाई अभी हम सिलेक्ट नहीं हुए हैं, खाली वो ओरली सिलेक्ट हुए हैं। इसलिए जो है ये देख लो अब सिलेक्शन भी हो गया क्लर्क वालों का, और ये भी संभव है कि उनकी नौकरी चली जाए। मतलब जो सिलेक्ट हो गए, ज्वाइनिंग भी होगी क्लर्क वालों की और सैलरी भी ले रहे हैं, तनख्वाह भी आ रही है, और अब उनकी नौकरी चले जाए तो ये सारा HSSC की कमी है भाई, ये बोर्ड की कमी है, एसएससी की कमी के कारण ऐसा हो रहा है सभी के साथ, सभी स्टूडेंट्स के साथ HSSC की कमी के कारण हो रहा है। तो महिला सिपाही का परिणाम परसेंटाइल के नए तरीके के कारण, तो मुख्यमंत्री ने यहाँ बता रखा है, विधानसभा में जवाब दे चुके हैं कि परसेंटाइल तरीका बदल गया है, उसे हाई कोर्ट में रखा गया है। भाई सुन लो, पहले परसेंटाइल को इन्होंने बदल दिया है, वो हाई कोर्ट में जो है वो रखा गया है। जैसा ही हाई कोर्ट से इनको मंजूरी मिल जाएगी तो वो सभी पर लागू कर देंगे, क्योंकि कोई अड़चन नहीं आएगी हाई कोर्ट से मंजूरी मिलने के बाद। अब हाई कोर्ट उनको जो है पास करेगा ये परसेंटाइल फॉर्मूला ठीक है क्या नहीं। अब देख लो नया फॉर्मूला कौन सा है। दैनिक सवेरा ने जानकारी हासिल किया, अब इक्वी परसेंटाइल तरीका अपनाया जाएगा। इक्वी परसेंटाइल तरीका, और ये क्या है इक्वी परसेंटाइल तरीका कि हर शिफ्ट में हुई परीक्षा के अनुसार तय होगा, न कि सभी शिफ्टों की संयुक्त परीक्षा परसेंटाइल तरीके से होगा। मतलब हर शिफ्ट में जो एग्जाम हुए हैं उसकी जो है वो देखेंगे भाई कितना इसमें हार्ड थी और कितनी जो इसका था लो था, मतलब जो मेथड था कितना इसमें हार्ड शिफ्ट थी और कितनी आसान शिफ्ट थी, इसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। मगर इस पर हाई कोर्ट की मोहर लगनी बकाया है। साधारण शब्दों में यूँ समझा जाता है कि परीक्षा का कठिनाई स्तर जिन उम्मीदवारों के लिए एक जैसा था उनकी परसेंटाइल उसे कठिनाई स्तर के अनुसार होगी। मतलब भाई परीक्षा का हार्ड शिफ्ट देखेंगे, ये हार्ड शिफ्ट की बात कर रहे हैं। तो भाई इसके असर जहाँ महिला सिपाही के पद के घोषित चयन सूची पर पड़ेगा, वहीं मेल कांस्टेबल पद के लिए चयनित प्रक्रिया पर भी पड़ेगा। जो मेल कांस्टेबल है उसके लिए भी भैया अभी तो रिजल्ट इन्होंने उसका नहीं निकाला, तो इसलिए मोन कांस्टेबल के बारे में ये सीधा परसेंटाइल मेथड लगा देंगे। वहीं आयोग ने बताया है कि परसेंटाइल तरीका अदालत में बताया गया है जिसकी जानकारी सार्वजनिक नहीं की जाती, मगर यह तय है कि लिखित परीक्षा के बाद महिला सिपाही और पुरुष सिपाही पदों के लिए जो सात गुना उम्मीदवार भर्ती की अगली प्रक्रिया बुलाए गए थे उनमें कोई बदलाव नहीं होगा। मतलब भाई जो आपका फिजिकल के लिए कैंडिडेट बुलाए गए थे उसमें तो कोई बदलाव नहीं होगा, फिजिकल के लिए बुलाए गए थे उसमें कोई बदलाव नहीं होगा, बदलाव होगा खाली फाइनल रिजल्ट में, फाइनल रिजल्ट में बदलाव होगा। फिजिकल के लिए जो बुलाए गए थे स्टूडेंट उनमें और बदलाव नहीं आएगा, मतलब कभी और स्टूडेंट्स का फिजिकल बुला के करवाएँ लेकिन वो नहीं होगा, सिर्फ फाइनल रिजल्ट में बदलाव होगा। तो भाई ये खबर थी पूरी, आप देख सकते हो इसमें भाई कितना एक HSSC की कमी के कारण जो है कितने स्टूडेंट्स को नुकसान झेलना पड़ रहा है। ये HSSC की कमी के कारण है जो आज ये इतना बड़ा बदलाव हो रहा है। तो भाई ये खबर थी, पूरी डिटेल में मैंने आपको समझाया। अब जो है बहुत ही जल्दी आपका फीमेल कांस्टेबल का रिजल्ट जो है रिवाइज देखने को मिलेगा। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। आगे भी कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you.